अगर तुम एक नया नेक बैंड लेने की सोच रहे हो तो तुम ये भी सोच रहोगे कि क्या मुझे एक TWS ले लेना चाहिए या फिर वाइसे बरसा आज के इस वीडियो में दोग देखेंगे कि नेक बैंड या फिर एक TWS कौन सा रहेगा तुम्हारे लिए बेस्ट ये आठ प करके शुरू करते हैं तो परस्नली मुझे तो नेक बैंड जो की गले में लटकते हुए एक आईडी कार्ड वाली फीलिंग देते हैं जो कि मतलब ऐसा रखता है कि किसी ने कोई पेंडेंट बैंड रखा है और मतलब उसको पहन कि कोई उतना जादा प्रोफेशनल नहीं हो जाती है TWS अगर वो अंडर 2000 के हैं तो उनकी बिल्ड कॉल्टी बहुत जादा अची नहीं होने वाली है लेकिन अगर उसी प्राइस ब्रैकेट में नेक बैंड की बात करें तो मतलब बहुत जादा तगडी तुम्हें बिल्ड कॉल्टी देखने को मिल जाएगी काफी जा निकल जाते हैं बस उने केस से निकालो लगाओ और थोड़ी दे बाद तो तुम्हें बूल भी जाओगे कि तुम्हें कुछ पहना हुए नेक बैंस ऑन दी अधर हैंड दो पार्ट में रहता है और पहला पार्ट जो कि तुम्हारे नेक पे रेस्ट करता है दूसरा पार्ट तो वह तुम्हें फील तो जरूर रहेगा अगर तुम रात में गाने अगेरा सुन रहे हो और स्ट्रेट पोजिशन में लेटे हुए हो तो नेक बैंड का वाला पार्ट तुम्हें इरिडेट जरूर करेगा या फिर तो तुम उसे उल्टा करके अपने चेस्ट में रखो मत अगर TWS गिरे ना तो तो वस हो गया काम इसलिए मेक शूर करना कि बहुत ही जादा अच्छे से उन्हें फिट करके रखो अपने कानों में परस्नली इस सेग्मेंट में मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि नेक बैंड हो या TWS अगर थोड़े अच्छी काफी जादा सीमलेस है दोनों में अब आज आते हैं सबसे जादा इंपॉर्डेंस सेग्मेंट में जिसके लिए तुम यह सब चीजें ले रहे हो पहले के टाइम जब TWS का टेक नया ने आया तब उनकी साउंड क्वालिटी बहुत जादा बेकार थी मतलब स्पेशली अगर अब लोग अंडर 2000 या 3000 की भी बात करें तो लेकिन आज के टाइम में चीज ना काफी जादा बदल गई है लाइक अभी बोट ने लॉंच किया एरडोप 101 या 141 नॉइस बड्स में जो कि अंडर 14-1500 की प्राइज में आते हैं और यह सब बहुत तगड़ा बेस यहां पर हम चाहिए और मतलब बहुत तगड़ी बेस्ट साउंड कॉलिटी जाहिए तो फिर वायद एरफोन की तरफ ही जाना मतलब एक-एक माइनूट सी माइनूट डीटेल कितने जादा अच्छे से क्रिस्प और क्लियर सुनाई देती है लेकिन ऐसा नहीं है कि ब्लुटूथ आडिय प्रोड़क्स आते थे उनमें तुम्हें एक्च्वल ओडियो का कंप्रेस्ट फॉर्म सुनने को मिलता था लेकिन आज के टाइम में लेटेस्ट ब्लूटूथ वर्शन आगें जो की काफी तगड़े तगड़े कोडेक्स जैसे कॉलकॉम का एप्टेक्स एप्टेक्स करता हो साउंड क्वालिटी अगें ड्राइवर साइस पे भी काफी जादा डिपेंड करती है यह नहीं कि किसे में 13 मिलिमेटर का राइवर साइज है तो वह अच्छा होगा किसी लट से 7-8 मिलिमेटर से क्योंकि यहां पर और और चीज़ें मैटर करती है जैसे कि ड्राइव कितनी जादा टॉप अफ दी नॉच है सो ओवर ओल डेफिनेटली दोनों में काफी जादा अची साउंड क्वालिटी हमें देखने को मिल जाएगी अब तुम को होगे कियार किसी एक को चूस करना हो तो कौन सा लें तो हां आगे वीडियो में तुम्हें वह पता चल दूसरी तरफ नेक बैंड में शायद ही रियल में बड्स वायलेस टू या शौमी का एक नेक बैंड है इनके इलावा को ही भी नहीं है जो कि यह फीचर देता है वहीं टी डव्लूस में बोट, नॉइज, रियल में ओपो इनकी तरफ से हमें टी डव्लूस देखने को मिलते हैं जहां पर एक्टिव नॉइस कैंसेलेशन का सपोर्ट है तो डेफिनेटली एक एज यहां पर टी डव्लूस ले जाते हैं ओवर दिनेक बैंड यहां पर भी सिर्फ रियल में एक ऐसा बैंड है जो कि नेक बैंड में गेमिंग मोड प्रोवाइड करके देता है वहीं देर मिली सेकंड तक भी जा सकती है वहीं नेक बैंड जैसे की वन प्लस या ओपो की बात करें तो यहां पर लेटेंसी 95 से 105 मिली सेकंड तक ही रहती है तो इससे ही तो मंदादा लगा सकते हो वैसे लोग गेमिंग वोड नेक बैंड में क्यों नहीं देते यह तो समझ आता नहीं और फाइनली बात करते हैं कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की सो वॉल्यूम कंट्रॉल्स यह नेक बैंड के काफी जाद अची चीज रहती है कि तुम उनसे ही वॉल्यूम को कम या जादा कर सकते हो वहीं ती डवलुस में यह काम तुमें अपने फोन से ही करना हो यह कैसी सब कुछ तुम्हारे लिए कर देगा नेक बैंड में हमें बटन कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं जो कि अगें अपने आप में वह भी काफी अच्छे रहते हैं सो बातों को ज्यादा इधर उधर घुमाएंगे नहीं सीधे ही मैं बोल देता हूं अगर तुम्हारा बजट अराउंड 2,000 के आसपास है तो आग बंतर के नेक बैंड ले लो और कुछेंस्ट आप दे बेस्ट नेक बैंड स्क्रीन में देखी रहोंगे और यह वाले जैसे की सुपर्ब साउंड ओकॉलिटी एक्टिव नॉइस कैंसलेशन और मोस्ट इंपोर्टेंटली कमफर्ट सो यह था मेरा उपीन तुम क्या सोचते हो इस बारे में जरूर से कमेंट करके बताना या फिर कोई नेक बैं या टीडर ब्लूर जो कि तुम यूज कर रहो जर नाइक शेयर सब्सक्राइब जो भी मनो कर देना और मिलने फिर अगले वीडियो में